एक गांव में एक सोने की स्कूल थी। यह स्कूल अपनी अद्भुत सुंदरता और शिक्षा की उच्चता के लिए प्रसिद्ध थी। गांव के छोटे मोटे बच्चे अपने पढ़ाई के लिए इस स्कूल को देखने के लिए उत्साहित होते थे। इस स्कूल का सभी कक्षाएं सोने से सजी हुई थीं। सोने के कक्ष सारी दुनिया में अनूठे थे और इसमें पढ़ने का एक अलग ही मज़ा आता था। छात्र छात्राएं रोजाना सोने के कक्ष में जाकर पढ़ाई करते थे और उन्हें यहाँ की शिक्षा में बड़ी रुचि थी। इस सोने की स्कूल के एक उत्साही छात्र ने अपने पिता से कहा, पिताजी, मेरे पड़ोस में एक सोने की स्कूल है और वहाँ पढ़ाई करने का अनूठा मज़ा होता है, क्या मैं भी वहाँ अध्ययन कर सकता हूँ? पिताजी ने उत्साह से कहा, बेटा, तुम्हारी इच्छा का पूर्ति करने के लिए मैं तुम्हारे सपने का सम्मान करता हूँ। जाओ, अपने सपने को पूरा करो और उच्चतम शिक्षा का लाभ उठाओ। उस छात्र ने खुशी मनाते हुए सोने की स्कूल में दाखिला लिया। उसका अध्ययन सोने के कक्ष में शुरू हो गया। उसे सोने की मित्रों की मिली और वहां के शिक्षकों की गुरुभक्ति से उसे अच्छी प्रेरणा मिली। सोने की स्कूल के एक बड़े दिन को देखते हुए छात्र बहुत खुश था। उसे लगा कि वह अपने जीवन की सबसे खास जगह पर खड़ा है, लेकिन उसके दोस्तों ने उसे बताया कि सोने की स्कूल की सीमा से पार जाने पर एक और सोने की स्कूल है। वह स्कूल भी अत्यंत सुंदर थी और शिक्षा की दृष्टि से भी सोने की वह स्कूल थी। छात्र ने विचार किया, मैंने अपने सपने को पूरा किया है, लेकिन अब एक नया सपना बनता है सोने की स्कूल से भी ऊपर जाने का। इस सोने की स्कूल के प्रति उसका उत्साह नहीं थमा। उसने अपने पिताजी को इस सपने के बारे में बताया और उनसे अनुमति ली। पिताजी बोले, बेटा, तुमने अपने जीवन को एक सोने की स्कूल देकर अपनी पढ़ाई की उच्चता तक पहुंचा दिया है, अब तुम्हारे सपने को पूरा करने का समय है। छात्र ने अपने सपने के पीछे लगे और दूसरे सोने की स्कूल के द्वार पर पहुंच गया। वहां उसे अपने दोस्तों ने संबोधित किया और उसे स्वागत किया। उस छात्र का अध्ययन सोने की स्कूल से भी ऊपर जाने वाले इस सोने की स्कूल में शुरू हो गया। वहां की शिक्षा ने उसे बहुत प्रभावित किया और उसके ज्ञान को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया।